गुद्मॉर्णिंग एवरिवान वालकम टू पैरमाउंट एग्रोक्लासिज जैपुर जोटवाड़ा तो आज की क्लास में हम डिसकुस करेंगे अगस्त मंत का कंप्लीट ओवरॉल करेंट अफेर इतलब अगस्त का जितना भी इंपॉर्टेंट डेटा है जितना भी करेंट ह सब चीजें हम आज इसमें डिसकुस करेंगे लाइक फर्स न्यूस है ब्रिक्स का शिखर सम्मेलन और अगस्त मंत में जो मून पे हमारे एक सैटलाइट गया है चंद्रियान 3 मिशन था वो मून का जो साउतिस पोल है मून का उसमें इंडिया नंबर वन पोजिशन पर आ गय है तो वो सब चीजें हम आज डिसकुस करेंगे इस वीडियो में जिसमें राजिस्थान से रिलेटेट नैशनल इंटरनाशनल सभी न्यूस हम इसमें कवर करते हुए चलेंगे तो ज्यादा टाइम बेस नहीं करते हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं तो हमारी फर्स न् चीक है तो ब्रिक्स जिए डिक्स की फूल फर्म क्या होती है ब्रिक्स कब ऑर्गिनाइज हुआ इसका जो एडिशन था संस्करंड संस्करंड को कहते हैं इसका एडिशन इसका 15 एडिशन था ठीक है अभी इसका 14 जो एडिशन हुआ, वो कहा हुआ, चाइना में हुआ, ठीक है, 14 जो एडिशन हुआ था, 2022 में वो चाइना में हुआ था, आयोजन जो इस्थल हुआ, इसका ये कहां पर होस्ट किया गया, ये जोहांसबर्ग में हुआ, दक्षिन अफरिका में, जबकि 14 जो हुआ, वो चाइन नामे हुआ और जो 15 जो एडिशन है वो कहा हुआ दक्षिन अफ्रिका के जोहांस बर्ग में ब्रिक्स का फुल फॉर्म होता है इसमें जो कंट्रीज का ही नेम है ये तो इसमें क्या के इंक्लूड है तो ब्राजील आर फॉर रश्या इसे हम रूस कहते हैं इंडिया चाइना और लास्ट है साउथ अफ्रिका अब ये इसके अंदर ये प्रपोजल गया है कि ब्रिक्स में ये जो कंट्रीज है ये कंट्रीज भी इसमें शामिल होने वाली है लेकिन अभी ये 2024 जैन में अउली ये कंट्रीज जी ऐड़ अप हुई है इसमें इंक्लूड की गई है अभी अर्जेंटिना को इसमें नहीं आई हैं अभी अर्जेंटिना इसका सदस्य मैंबर नहीं बना है इसका तो मिस्ट ब्राजील रशिया इंडिया चाइना साउथ अफ्रिका ये तो इसका हुआ फुल फॉर्म इसका पूरा फॉर्म जो है ये और अभी जो लेटेस्ट कंट्री मेंबर्स बने हैं वो मिस्त साओधी अरब, UAE, एथियोपिया और इरान इसका मेंबर कंट्रीज बनी है अब ब्रिक किस थापना ये और इसका मेंबर बना 2010 में नेक्स्ट येर ही साओध अफ्रिका इसका मेंबर बन चुका था लेकिन जो ब्रिक पहले इसे ब्रिक बोला जाता था 2019 में पहले ये सिंपल ब्रिक था लेकिन जैसे ही 2010 में साओध अफ्रिका जब इसमें एड़ अप हुआ एड़ आन हुआ तो ब्रिक्स के नाम से ही जाना गया 2010 में ठीक है ये थी इसकी में में पॉइंट इसका हेड़कॉर्टर कहा है इसका हेड़कॉर्टर चाइना के शंगहाई में है अब शंगाई में एक new development bank है जो कि 2015 में establish हुआ था तो उसके साथ ये deal करते हैं कि मतलब इस पर ये climate change related global warming related जो भी development होता है country का economy का ये सब matters पर ये जो summit होता है इस पर ये conclude करते हैं discussion करते हैं सब ये countryya मिल करके कि कैसे हम climate change इस पर क्या-क्या changes ला सकते हैं growing of tree climate को बहतर बनाने के लिए तो इन सब चीजों में इस summit में ये सब चीज़ा discuss होती है getting to Brics शिखर सम्मिलन 15th edition था जोहांजबग दक्षेन एफरीका में conduct हुआ host हुआ और Brics में जो शामिल होने वाली इस अदस्य है मिस्त्र साओधी अरब UAE इथियोपिया और इरान ये इसके country member अभी new include हुए है ये तो बहुत easy ये Brics की full firm राजीन रशिया इंडिया चाइना साउथ एफरीका getting now move on next news trachoma ट्रेकोम ट्रेकोमा एक disease होती है और इसको खतम करने वाला 18th देश जो बना है वो एराक बना है कौँ बना है एराक बना है ट्रेकोमा को खतम करने वाला अब एक्जाम में आ सकता है कि ट्राकौमा को खतम करने वाला निमन उनमेंसे कौनसा देश बना है अठारवा देश कौन पोजिशन में आया है तो वह है एराख गेट अब क्रुमा जो होता है वह एक वाइरल डिज्हीज है संक्रामक रोग है, जैसे वाइरस से होता है और इसका एक बैक्टीरिया होता है, बैक्टीरियल क्लाउडिया क्लाउडिया नाम का बैक्टीरिया होता है, इससे रिलेटेड, तो क्लाउडिया बैक्टीरिया जो है उसके थ्रू ये फैलता जाता है आई में ठीक है आई से रिलेटेड ट्रेकोमा आई रिलेटेड एक डिजीज है ठीक है वाइरस है ये आई में टाइफून लेंड नेक्स न्यूज आता है टाइफून लेंड जो टाइफून लेंड है वो कहां पर आया है टाइफून लेंड Pacific Ocean से टाइफून लेन जापान के तट पर आया है अगस्ट दो हजार तेईस में Move on next news Britain में एक बार फिर से कोरोना वाइरस ने दस्तक दिये ये बार ठीक है इतना important नहीं है लेकिन आगे की लाइन पढ़ो पूछ लेगा कि Aries क्या है Aries, what do you mean by Aries अब confuse करने के लिए हमें बोल देगा कि Aries एक computer है super computer है या कोई COVID-19 से related variant है या उप्युक्त में से कोई नहीं तो Aries ये word important है बस, ये word जो है क्यों important है, हमें confuse करने के लिए super computer दे सकता है computer से related या कोई artificial intelligence से related कोई tool है, तो हमें इसमें confused नहीं होना है, तो Aries जो है वो COVID-19 का एक नया variant है जो कि ब्रिटेन में फैल रहा था, अगस्त में इसे वहाँ पर easy 5.1 नाम का COVID-19 बोला गया और Aries नाम इसे दिया गया, गेटें तो Aries ना तो कोई computer है ना कोई super computer है ना ही कोई AI related tools है, कुछ भी ऐसा नहीं है बट यह एक COVID-19 का variant है, जिसे Aries नाम दिया गया Move on, next news Project Tiger और Project Elephant, इन दोनों का क्या कर दिया conclude कर दिया, इनने merge कर दिया, ठीक है, बट अभी इसका proposal गया है, सबसे important चीज़ हाती है कि Project जो Tiger है, वो कब बना और Project जो Elephant है, वो कब बना Tiger यह कि हमारा जो National रश्री पश्रू नेशनल एनिमल है जो Tiger है, तो 1973 मे Project Tiger आया 1st of April ठीक Project Tiger कब आया 1973 में और Project जो Elephant आया, वो 1992 1992 मे 1992 में Project Elephant आया, अब इस पर अभी एक proposal गया है, परियावरण मंत्री मंत्राले की द्वारा, बुपेंदर यादव है परियावरण केंदरी, परियावरण मंत्री जो है बुपेंदर यादव की द्वारा गया है यह proposal कि Project Tiger और Project Elephant को क्या करदो, मर्ज करदो, कि इनके conservation और protection के लिए, लेकिन अभी इस पर बहुत सारी queries आ रही है, तो अभी जिसका काम चल रहा है, बट यह कि निम्ण में से किन दो प्रोजेक्ट को विले करने का प्रयास किया जा रहा है, तो यह दो प्रोजेक्ट ने है Project Tiger और Project Elephant, तो Project Tiger जो है वो कब आया, 1973 में और Project Elephant 1992 में Now move on next news BRO, BRO ने शुरू किया, BRO क्या है, यह एक border road organization होता है Border road organization होता है, यह BRO, यह कब establishment हुआ, 1960 के अंदर इसका establishment हुआ, और BRO ने शुरू किया है, विश्व की सबसे उची सडक का निर्माण तो यह सबसे उची सडक का, विश्व की सबसे उची सडक का है, लद्दाक के डेमचोक सेक्टर में है Important है, कि विश्व की सबसे उची सडक का निर्माण कहां किया गया है तो जम्मू कश्मीर दे सकता है, कन्फ्यूस करने के लिए, बट लद्दाक, लद्दाक की डेमचोक सेक्टर में विश्व की सबसे उची सडक का निर्माण किया गया है लिक्रू मिगला फुक्चे, लिक्रू मिगला फुक्चे, नामक यह रणनीतिक सडक जो है, वो 19,400 फिट की उचाई से होकर गुजरेगी इसका जो हाइट है, जितनी उचाई है, इसकी हाइट पर है, तो यह इतनी फिट की हाइट पर है और लिग्रू मिगला फुक्चे लद्दाक में थी, अगर आपको याद हो तो उमलिंगला सडक, ये कब बनी थी? 2012 में, 2012 में इस पर वरकिंग हुआ था सब चीज में, तो ये 2012 में बनके पूरी रेडी हो गए थी और यहाँ पे मोटर जो बाइक्स होती है, वो यहाँ पे रन हुआ करती थी, लेकिन अब इससे भी बड़ी बन गई है, विश्व की सबसे उची सडक, लिकरू, मिगला, फुक्षे, जो की लद्दाक के डेंचोग सेक्टर के सेक्टर में है, गेटिंग और BRO, BRO से Border Road Organization होता है, ये 1960 में इसका Establishment हुआ, और इसे रिलेटिड यही चीजे हैं, जो में में, ये तो आपका National Smart City Awards 2022 में सबसे जो टॉप सिटी है, वो इंदौर है MP की, ठीक है, तो इसे लगबग छटी या सातवी बार ये अवार्ड मिल रहा है, कि सबसे Smart City Awards हैं, और ये जो अवार्ड हैं, किस मंत्राले, किस मिनिस्ट्री द्वारा दिया जाता है, ये केंद्रिये आवास एवं, शहर कारिये मंत्राले के द्वारा अनाउंस किये जाते हैं, घोशित किये जाते हैं, ठीक, तो स्मार्ट सिटी मिशन है ये, और इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड कंटेस्ट की विज़िताओं की घोशना करी है, तो सबसे टॉप पर है इंदौर, नमबर वन पोजिशन पे इं प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी ने लॉंच किये अमरत भारत स्टेशन योजना, अब ये क्या है अमरत भारत स्टेशन योजना, अमरत भारत स्टेशन योजना ये है, कि जितने भी स्टेशन है, उनका रिन्यूएशन करना, मतलब उनका पुनर विकास करना, उनका डवलप स्टेशन जो होते हैं रेल्वे स्टेशन उनका पुनर विकास करने के लिए या उनका रिनुवेशन करने के लिए रीडवलप्मेंट करने के लिए अभी हमने 15 अगस 2023 को 77 स्वतनतिता दिवस इंडिपेंडनेंस डे सालिब्रेट किया था इसमें कुछ लक्षे रखे गए हैं अब यह इंपार्टन क्विशन बन जाता है कि भारत जो है वो विक्सित देश बनने का लक्षे कब तक रखता है तो 2047 तक हमने एक टार्गेट रख है कि हमारी जो कंट्री वो एकदम डवलप्ड हो जाएगी अभी हम डवलपिंग है अब डवलप भी हो रहे हैं लेकिन 2047 तक हम कंप्लीटली डवलप्ड नेशन हो जाएगा हमारा ठीक है भारत राष्ट जो है वो विक्सित राष्ट बन जाएगा और इसके लिए 15 अगस 2023 क कि जो थीम थी वो राष्ट पहले हमेशा पहले थी ठीक अब अमरित भारत आजादी का अमरित महतसर्व चल रहा है आजादी का अमरित महतसर्व यह जो महतसर्व है वो कौन से एर में आया 2021 में हम 75 जब इंडिपेंडेंट्स डे सेलिबेट कर रहे थे तब यह उसमें आया तो आजादी का अमरित महतसर्व हम कबसे स्थार्ट करने लगे 2021 से 2021 में हमने 75 इंडिपेंडेंट और 2022 में 76 और 2023 में हमारा यह सततरवा स्वतंतता दिवस था और इसमें कोई special guest वगेरा नहीं थे only normal नरिन मोदी जी ने ही लाल के लिए पर इन्होंने flag host किया था very important कि भारत का सबसे पहला जो artificial intelligence school है वो कहाँ पर है केरल राज्ये में विग्या होगा केरल राज्ये ने अपने पहले भारत पूरे का यक मातर राज्या बन गया है कि भारत केरल राज्ये ने ने ओपन किया है इसकी शुरुवात किये संत्किरी विद्याभवर तिरुवादपुरम येस मैंने स्टार्टिंग में डिस्कस किया था कि हमारे इंडिया ने एक हिस्ट्री क्रियेट कर दी है कि मून के चांद के साउथ पोल पर पहुंचने वाला फॉर्स्ट कंट्री और एक चीज और बता दूँ ये जो सॉफ्ट लेंडिंग हुई थी मून पर तो यूट्यूब पर सबसे जादा लाइव स्ट्रीमिंग देखने वाला वीडियो यही बन गया था एट मिलियन पीपल्स ने इसे व्यू किया था स्ट्रीमिंग लाइव जो स्ट्रीमिंग हुई थी जब सॉफ्ट लेंडिंग हो रही थी तो सबसे जादा यूट्यूब पर जादा देखने वाला जो वीडियो था वो यही बना था ठीक है क्योंकि हमारी कंट्री ने एक हिस् अच्छी नियूस थी और हमने ये हिस्ट्री क्रियेट कर दी कि मून के साउथ पोल पर पहुंचने वाले हम फर्स कंट्री आ गये हैं ऐसा को किसी भी देश ने नहीं किया अभी तक अब बात करते हैं चंद्रयान 3 मिशन की यही इसी से रिलेटेड है तो इस मिशन को क्या न नाम दिया गया और यह किसने इस्रो यह इस्रो का था इंडियान इस्पेस रिसर्च और्गिनाइजेशन का यह चंद्रयान 3 मिशन था किसी डियाडी ओ अगेरा का नहीं था इस्रो ने यह होस्त किया है कंप्ली तो इस्रो के चंद्रयान 3 चंद्रयान 3 mission के तहट lander important है इसका जो lander का नाम है वो क्या है विक्रम और जो rover का नाम है वो है प्रज्यान rover का नाम क्या है प्रज्यान और जो lander है उसका नाम क्या है विक्रम कहां से इसे भीजा गया है आंध्र प्रदेश के शिरी हरी कोटा इस्थित सतीज धवन जो space center है वहां से LVM3M4 rocket से इसे 14 July को launch किया गया था और ये कब पहुचा 23 August 2023 को इसने soft landing की अब 6 पयो वाला starting में मेज में दिख रहा है ये रहा ये जो rover है इसके जो six tires है ठीक है ये जो 6 पयो वाला rover है rover का नाम है प्रज्यान इसके चलते राश्ट्रिये चिन राश्ट्रिये चिन अशोक स्थम हमारा राश्ट्रिये चिन है वह national emblem जो है वह हमारा अशोक स्थम है और इस्रो के लोगो की छाप जो इस्रो का logo है इस्रो का जो logo design है तो उसका ये प्रिंट चंद्रमा की सतह पर छोड़ेगा जैसे कि मैंने आपको साइटिंग में बिताया अब इंपार्टन चीज़े देख लेता है कि इस्रो के जो डारेक्टर है वह एस सोमनाथ है बिल्कुल पता होना चाहिए इसफरो के डारेक्टर थे मोहना कुमार और प्रोजेक्ट इजो प्रोजेक्ट था उसकी डारेक्टर क्यों थे मुथू लेक्ट मुथू विल, मिशन की डारेक्टर थे मोहना कुमार और प्रोजेक्ट की डारेक्टर थे पी विल, मुथू विल अब ठीक है हमने सॉफ्ट लेंडिंग कर दी, हिस्ट्री ग्रियेट कर दी अब इसके बाद में प्रधान्मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 23 अगस को प्रति वर्ष एवरी एर राष्ट्रिये अंत्रेक्ष दिवस मनाने का घोष्णा की थी नाशनल स्पेस डे बहुत इंपॉर्टेंट है कि राष्ट्री नाशनल स्पेस डे जो है वो 23 अगस को हम सेलिब्रेट करेंगे प्रधान्मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि चंद्रेयान 3 का जो लैंडर विक्रम है वो जब उसको टच पॉइंट है ना जो मून की सतय पर उन्होंने जो टच पॉइंट किया विक्रम लैंडर ने उसे कहा जाएगा शिव शक्ति पॉइंट शिव शक्ति नाम दिया गया उसको जो विक्रम लैंडर है जो उसने टच टच डाउन पॉइंट जो था चंद्रमा की सतय पर उसको शिव शक्ति नाम दिया गया और चंद्रेयान 2 के मिशन का जो लैंडर विक्रम था उसके टच पॉइंट को तिरंगा नाम दिया गया बहुत important है यह चंद्रयान 2 का था चंद्रयान 2 जो है वो 2019 में हमने जो भेजा गया था यह वाला mission जो था चंद्रयान 2 2019 में लेकिन जब 2019 का जो Vikram Lander है उसके touch point को कहा गया तिरंगा और चंद्रयान 3 के जो Vikram Lander के touch point को कहा गया Shiv Shakti point कहा गया now move on next news अगे और तो language यस नाशनल स्मार्ट सिटी अवर्ड अभी डिश्कायं आए इन दोर मिला है MP के इंड को मिला है smart city अवार्ड में अब हमारा राजस्थान जो है वह कान से नबर पर है राजस्थान को मिला है इसमें 3rd पोजीशन ठीक है तो नमबर 1 पर है इसका MP अभी हम बात करके आए MP, नमबर 2 पे तमिल नाडू, ये TN का मतलब तमिल नाडू, और 3 पे आया है हमारा राजस्थान, तो इम्पार्टेंट है ये भी कि राजस्थान की रैंकिंग क्या रही है, राजस्थान की 3rd रैंकिंग रही है, नाश्टनल स्मार्ट सिटी अवार्ट 2022 में, और इसमें 3rd पोजिशन पर ही UP को भी इंक्लूड कर दिया गया है, ठीक है, तो राजस्थान और UP दौनों को इसमें क्या है, साहियोक्त रूप से, मतलब कॉन्केडिनेट करके, और राजस्थान और UP को दौनों को 3rd पोजिशन पर रखा गया है, CPA का 9th भारत चेतर सम्मेलन जो है वो उदैपूर में हुआ है, राजस्थान में आता है उदैपूर, राजस्थान उदैपूर झीलो की नगरी, उदैपूर को झीलो की नगरी कहा जाता है, और यहां आया भी है येरा, यह जो सम्मेलन हुआ है, जो association है, Commonwealth Parliamentary Association है, और इसका 9th जो इंडिया एरिया है वो जीलो की नगरी उदयपूर में होस्ट हुआ है 21 और 22 अगस्त को और सम्मेलन का जो इन्योग्रेशन है उद्भाटन जो है वो लोकसभा की की तो हमें है तो इसमें जो मेजबानी जो होस्ट करनी की जो r repeated वो राज्स्तान को पहली बार मिली है फर्स टाइम इसको ये ड्यूटी मिली है राजस्थान को कि ये जो स्टेट है ये सी पीए कॉमन विल पार्लियमेंटरी जो एसोशेशन है उसका जो नाइन्थ इंडिया एरिया है वो राजस्थान होस्ट करेगा राजस्थान में कहां पर उदैपूर जीलो की नगरी में आएंगे ये टाइगर रिजर्व मिलेगा राजस्थान को फिफ्ट जो टाइगर रिजर्व है एक और बाखभ्यारन जिसे टाइगर कराॉली टाइगर रिजर्व के रूप में होगा आप इससे पहले जो फोर हमारे रहे हैं आप केंद्री प्रियावरंट वन और मेडिया पर इन्होंने किया NTCA, अब NTCA क्या आई है, National Tiger Conservation Authority है, National Tiger Conservation Authority, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी NTCA, National Tiger Conservation Authority, इसके जो head है, इसके जो अध्यक्ष है, वो प्रकाश जावडेकर है, इसके जो इसके जो head है, वो प्रकाश जावडेकर है, NTCA, NTCA जो है, वो Tiger Conservation Authority है, बतलब बागों के संरक्षन के लिए बनी हुई एक संस्था है, अथौरिटी, एक प्राधी करण है ये, तो भूपिंद्र यादव ने ये शोचल मीडिया पे शेयर करतो है कहा है, कि धोलपूर करॉली का जो Tiger Reserve है, इसको मंजूरी दी जाए, अब धोलपूर सरमुत्रा करॉली Tiger Reserve की मंजूरी दी है, और राजस्थान का ये 5th, और भरतपूर जो हमारा संभाग है, उसका ये दूसरा Tiger Reserve है, बहुत important है कि राजस्थान का कौन सा Tiger Reserve है, और भरतपूर संभाग का कौन सा Tiger Reserve है, तो भरतपूर संभाग का तो ये दूसरा है, और राजस्थान का 5th है, इससे पहले और भी हमारे राजस्थान में कितने किते Tiger Reserve है, चार है अभी उसको मंजूरी दी है, या नहीं अभी नहीं, लेकिन उसका order, proposal दे दिया गया है, अभी तो चार है, रंधंब next news, अब ये बात आती है, कि क्या है, ये हमारे राजस्थान के geographical index, geographical index का मतलब, sorry, indication, GI tags है, ये हमारे GI tags है, अब geographical indication क्या होता है, कि इसका meaning होता है, कि किसी भी state के, जो भी मतलब important जो कलाएं होती है, उनको GI indication tags दिया जाता है, भोगोलिक संकेत दिये जाते हैं, और ये 10 साल तक valid होते हैं, इनकी जो validity होती है, 10 years तक ही होती है, पहला जो भारत का GI tag मिला था, वो West Bengal की दार्जिलिंग की चाय, उसको मिला था, पहला GI tag, तो राजस्थान के बारे में थोड़ा सा discuss करना साई, ठीक है, राजस्थान की इसको GI tag मिला है, जोदपूर की बंधेज कला, जो बंधेज कला होती है, वो कहां की famous है, जोदपूर की है, कोफ्त गिरी, मैटल शिल्प, यानि की मैटल की उपर कुछ कला कारी, ये मतलब को शिल्प कारी की जाती है, तो ये उदैपूर की बहुत, बहुत जादा प्रसिद ह बीका निर की उस्तकला, ठीक है, बीका निर की भुजिया रसगुलो को भी मिला हुआ है, वैसे GI tag, अभी डिस्कस करेंगे, और बीका निर की जो कशिदाकारी शिल्प है, उसको भी GI tag मिला है, तो ये अभी latest, 1, 2, 3, 4, 5, राजस्थान की 5, जो geographical indication है, इन्हें GI tags मिला है, ठी के सब जानते हैं, बंदेज कला कहां की famous है, जोरपुर की, कोफ्तगिरी metal, मतलब कुछ metal पे कुछ कलाकारी की जाती है, तो वो दैपुर की famous है, बीका निर की उस्तकला, उस्तकला मतलब उंट की खाल की उपर कुछ डिजाइन जो करते हैं, वो, और बीका निर की जो कशिदा डोरिया को, GI tag मिला था, ठीक है, किसको मिला था, पोटा डोरिया को मिला था, इसके बाद जैपुर की blue pottery बहुत famous है, मोलेला कले, मोलेला कले जो है, वो रासमन्द में है, रासमन्द की है ये, और राजसान की कटपुतली, सागा निरी hand block जो printing है, बीका निरी भुजिया, गोर में, ठीक है, ठेवा कला प्रताफगड की famous है, बगरू print अपने सांगानेर वाले एरिये से related आता है, जैपुर की blue pottery है, मोलेला कले जो है वो, रासमन्द से relate करती है, मोलोला कले की जो work है, ये सब, ठीक है, तो राजस्थान में, और ये जो सारी GI tag है, वो 2031 तक validate next news, हम IPL बहुत देखते हैं, तो ऐसे ही सेम उसी की तर्च पर होता है, राजस्थान प्रीमियर लीग, आर पील जिसे कहते हैं, ठीक है, आप IPL में बहुत सारी टीम होती है, हमें सब को पता है, डैली कैपिटल होती है, मुंबा इंडियन होती है, चैनली सुपर स्कूरिंग होती है, कोलकता नाइट राइडर होती है, गुजराट टाइटन होती है, बहुत सारी टीम होती है, ऐसे इसे राजस्थान प्रीमियर लीग में प्रदेश की क्रिकेट प्रतिभावों को एक प्लाटफॉर्म देनी के लिए ये कंड़क्ट किया जाता है, और इसमें 19 मैच हो जोदपूर में है, और आरपी यहां पर हुआ है, टोटल 19 मैच होते हैं, जिसमें से 9 मैच तो होते हैं, जोदपूर के बरकुतुला में हुए हैं, और जो रिमेनिंग 10 है, वो सवाई मान सिंग स्टेडियम जापूर में हुए है, ठीक है, क्योंकि जापूर कैपिटल है, त जापूर में भी होस्ट होता है, ठीक है, तो जोदपूर और जापूर, अब आरपी यह में जो टीम्स होती है, उनके नेम्स देख लेते हैं, जापूर इंडियन्स, जोदपूर संडाइजर, यह तो नॉर्मल याद हो जाएगा, जापूर इंडियन्स और जोदपूर, इस में से 9 जोग होता है, वो बरकतुला खाई स्टेडियम जोदपूर में होता है, और जो रिमेनिंग 10 होता है, वो जापूर के सवाई मांजिंग स्टेडियम में होता है, पूछ लेगा, आरपी यह में कितनी टीम्स खेलती है, 6, 6 खेलती है, जापूर इंडियन्स, जोद तो सबसे ज़्यादा ट्यूरिज्म जो प्रयाटनों की दृष्टी से बहुत अच्छा मन को भाने वाला जो प्रदेश है वो हमारा राजस्थान है और इसे हैरिटेज कला संस्क्रिट में तो ऐसे भी राजस्थान बहुत आगे है तो इसे फर्स अवार्ड मिला है ठीक है और चेन्नी में ये होस्ट हुआ और वर्ष का सर्वस्रेश्ट बैस्ट हैरिटेज ट्यूरिज्म देस्टिनिशन आप दा इयर अवार्ड जो है वो राजस्थान को मिला है वीर तेजाजी पशु मेला इंपॉर्टेंट है ये भी हम जब लोग देवता लोग देवियां ऐसे पढ़ते हैं तो उसमें ये सब चीज़ें आती हैं इंपॉर्टेंट जो फेयर्स होते हैं मेले होते हैं और कब-कब ये लगते हैं बहुत चीज़ें इसमें भी तो वीर वीर तेजाजी जो पशु मेला है वो अभी तीसर गस्ते 14 सेतंबर तक परबत्सर नागौर कुचामन जो सिटी है डीडवाना में तो वहाँ पर आयोजित हुआ है वीर तेजाजी का जो मेला है और ये पशु मेला है साहित्य मनेशी रत्न अब साहित्य मनेशी रत्न देखते हैं राजस्थानी भाषा साहित्य एवं संस्कृती जो हमारी राजस्थानी लैंग्वेस है हमारा जो लिट्रेचर है और जो हमारा कल्चर है ठीक है तो उसके जो अध्यक्ष है इस एकैडमी के अध्यक्ष है ना चंगानी को ये साहित्य मानीशी रत्न दिया गया है ठीक है और साहित्य मानीशी रत्न में लमसम धाई लाख रुपीज का एक प्राइज मिलता है ठीक है पोस्कार मिलता है साथ में एक शॉल और एक प्रती मिलती है तो इनके अध्यक्ष अब ये शिवराज चंगानी जो है व किसे दिया गया है तो शृवराज छिंगानी को दिया गया है इसकी उपाधी प्रदाप की गई है मतलब एक किराडू के मंदिर को क्या बताया गया अभी एक proposal गया है कि UNESCO site में किराडू के मंदिर को भी एड करो इसका proposal गया है अभी ठीक है और इन मंदिरों का जो किराडू के मंदिर का यह 11th और 12th century में हुआ था और पुरातत्व एवं संग्राल्ले विभाग यह कहां पर है जोदपूर में है ठीक है पुरातत्व एवं संग्राल्ले विभाग जोदपूर ने बाडमेर से 35 किलोमेटर दूर इस्थित किराडू मंदिर जो है उसको UNESCO की जो यह भी बहुत इंपोर्टेंट है कि राजस्थान में ओम शेप का जो शिव टैंपल है वो कहां पर है राजस्थान का जो ओम आकृती का जो शिव मंदिर है और कौन से लॉड को बिलॉंग करता है कि इस लॉड का है कि भगवान का है कि गॉड़ लक्षमी का है विश्नु का है ब्रह्मा जी का है किसका है तो यह शिव जी का मंदिर है ठीक है नाम से भी पता चल रहा है ओम शेप का है तो ओम से तो शिव जी मंदिर होगा तो जाड़न गाव है ठीक है जाड़न गाव अब कहां पढ़ता है देखते है राजिस्तान की पाली जिले की पाली जिले की मा तो जाड़न गाउं में ओम आकृती का श्विव मंदिर यह प्रिपेर हो चुका है बनकर पूरा रेडी हो चुका है राजस्तान के पाली जीले में अब देखते हैं इस ओम इमारत को छीतर पत्थर से अब पत्थर की क्वालिटी होगी और किसी का पत्थर का कोई बहुत अच्छा पत्थर होगा तो उस पत्थर से बनाया गया है और इसके अंदर चार खंड है I mean चार पिलर्स है उसके उपर यह तिका हुआ है अंदर एक भूगर भी बनाया हुआ है जिसमें तीन खंड जमीन के उपर है और बीचों बीच में इसके जो स्वामी माधवानंद है यह स्वामी माधवानंद इनकी समाधी है और इसके चारों और सब्त रिशी जो है उनकी मूर्तियां है ऑप्रेशन अलर्ट ठीक है ऑप्रेशन अलर्ट किया है कि जैसे बॉर्डर सिक्यॉरिटी फोर्स होती है बीचेफ तो वहां की बॉर्डर के उपर जब कुछ घुसपेट हो जाती है या कोई ऐसी कोई घटना हो जाती है तो उसके लिए ऑप्रेशन अलर्ट चलाया गया अभी किसने चलाया है ब बॉर्डर सिक्यॉरिटी फोर्स द्वारा ठीक है बीचेफ बॉर्डर सिक्यॉरिटी फोर्स यह एक दिसंबर 1965 को एस्टबिश हुआ है मैंने आपको फर्स जो इससे पहले की करेंट अफियर की क्लास थी उसमें मैंने CISF, CRPF और ITBP इनकी सारी एस्टबिश्मेंट बताई और BSS में कौन सा भारत पाकिस्तान की जो गुस्पैट हो जाती है तो यह operation alert चलाया है यह भी बहुत important है कि अब तक प्रदेश में कितनी कुल नगर निगम हो चुकी है, अब तक हो चुकी है 11, पहले 10 थी, अब अलवर को भी नगर निगम के रूप में announce कर दिया है कि नगर परिशद अलवर को नगर निगम में क्रमोनत कर दिया गया है तो इसके साथ ही अब प्रदेश में कुल कितनी हो गई है 11 हो गई है, पूरे 11 के नेम्स देख लेते हैं, अजमेर, बीकानेर, जैपूर ग्रेटर, जैपूर हैरिटेज, जोदपूर उत्तर, जोदपूर दक्ष राष्ट्र मंडल, युवा खेल, इसका 2023, ये इसका कौन सा एडिशन था, इसका 7 एडिशन है, और 4 से 11 अगस्त को ये होस्ट हुआ, और कहां पर हुआ, पोर्ट ऑफ इस्पेन, टोबू और त्रिनी दाद में ये होस्ट हुआ है, मेजवान जो कंट्री रही है, वो ये रह पाटिसिपेट किया, और जो इस परदा रही है, साथ खेलों की रही है, 93 कॉंपेटिशन रहे हैं इसके अंदर ठीक है, तो राष्ट्र मंडल, युवा खेल, साथवा संस्करन था, पोर्ट ऑफ इस्पेन में ये कंड़क्ट हुआ है, अब इसका जो मोटो है, वो क्या है, इसका मोटो One Heart, One Nation, One Spirit, One Heart, One Nation, One Spirit, राष्ट्र मंडल, युवा खेलों के साथवे संसकरन का आयोजन त्रीनिदाद और टोबो गो, ये कंडरी के नेम है, टोबे गो, ठीक है, त्रीनिदाद ऑवं टोबे गो के पोर्त ऑफ इस्पेन में, यहाँ पे किया गया, साइविंत वाक्य था, Moto जो था वो था, One Nation, One Heart, One Nation, One Spirit ता आच इसमें एक बात और देख लेकों, बंटे रही है, वो कॉनसे रही है, और हमारे इंडिया के क्या-कया पोजेशन थी, तो इसमें हाँ इसके बाद में इंग्लैंड रहा है नमबर टू पोजिशन और जो इंडिया है इंडिया की जो पोजिशन है वो 17 रैंक मिली है इंडिया जो है हमारा सत्रवे इस्थान पर रहा है 17 पोजिशन पे इंडिया की पोजिशन रही है ठीक है 1st पे Australia, 2nd पे England और 17 पे India अब बात करता है FISU FISU जो है न ये World University Games कंड़क करवाती है World University Games है इसका जो एडिशन था वो 31 था ये 8 जुलाई से 8 अगस्त तक होस्ट हुआ मेजबान जो कंट्री थी वो इसकी Chengdu चाइना में हुआ ये FISU World University Games चाइना में हुआ 31st इसका एडिशन था प्रतिभागी जो टीमें थी वो 116 टीम्स ने इनोंने पार्टिसिपेट किया और इसका जो मोटो था वो Chengdu makes dreams come true ये dreams आएगा ठीक है Chengdu makes dreams come true और इसमें सबसे जो टॉप किया है वो चाइना नहीं किया है चाइना में होस्ट हुआ है और चाइना नहीं इसमें टॉप किया है और जबकि जापान ने इसमें सेकंड पोजिशन पे रहा और साउथ कोरिया इसमें थर्ड पोजिशन पर रहा ठीक है नमबर वन पे चाइना नमबर टू पे जापान और नमबर 3 पे South Korea चीक इसमें हमारे इंडिया की रैंकिंग क्या रही है? भारत ने 11, टोटल 26, 7 इसमें पोजेशन रही है टोटल कितने जीतें इसने? 26 26 मेडल के साथ में हमारे जो इंडिया की पोजेशन है वो 7 पोजेशन रही है सबसे नमबर 1 पे चाइना में होस्ट हुआ और चाइना ही इसका टॉपमोस्ट कंट्री रहा जापान में हुआ फिर 2 जापान में हुआ फिर 2 जापान फिर 2 जापान देन दक्षिन कोरिया और हमारे इंडिया की जो रैंकिंग है वो इसमें 7 रही है वर्ल उनिवर्सिटी गेम्स में चाइना इसमें टॉप में रहा खेलो इंडिया महिला लीग का अब नाम बदल दिया गया है और अब उसका नाम क्या रख दिया गया है असमें टा महिला लीग बहुत इंपार्टनिंट है कि खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदल कर क्या रखा गया है तो अस्मिता महिला लीग इसकी फुल फॉर्म है Achieving Sports Milestone by Inspiring Women Throw Action तो इसकी घोशना कर दी गई है कि अस्मिता महिला लीग इसका नाम रख दिया गया है केरल के मुख्य मंत्री का नाम क्या है पिनरई विजियन इन्होंने कच्रा मुक्त राज्य के लक्षे के साथ में एक स्कीम लाई गई है उस स्कीम का नाम है मलीने मुक्तम नव केरलम यानि कि नया केरल जो है वो मुक्त रहेगा कच्रे से ठीक है ये मलीन है ठीक है तो कछरा मुक्त राज्य के लक्षे को प्राप्त करने के साथ में इनोंने एक scheme launch किये कि मलीन है मुक्तम नेव नव केरलम obviously बात है last में केरल आरा है तो सबको पता होगा कि केरल के केरल राज्य में start हुई और केरल के CM ने इसे launch किया है क्योंकि CM है पिनरई विजियन ठीक बस और 2024 तक का इसका एक टार्गेट है कि इस समय तक हम अपना अप्षिष्ट्र प्रबंधन ने उसको बढ़ाना है अब बात करते हैं इंडिया में सबसे ज़्यादा जो जी आई टैग है आप तमिल नाडू के मेटी केला को भी एक जी आई टैग अभी बताया था जी आई टैग होते है जो ग्राफिकल इंडिकेशन यानि कि किसी भी भोगोलिक एरिया में जितने भी इंपार्टेंट जो वनस ठीक है तो तमिल नाडू के कन्या कुमारी जिले की एक मूल किस्म है ये केले की ठीक है तो मैटी बनाना को इस अनूठी विशिष्टा और गुणों के लिए जी आई टैग दिया गया है और प्रसिद केले की किस्म है ठीक है तो जो मैटी केला है केले की एक किस्म है और इसी के साथ में एक और कि राजोरी चिकरी वुड क्राफ्ट ठीक है राजोरी का है जे एन के में है और मुश्क बुदजी चावल राजोरी चिकरी वुड क्राफ्ट है एक लकडी की क्राफ्ट है राजोरी और मुश्क बुदजी ुचावल की किस्न है जो कि Jammu Kashmir की। जम्मू कश्मीर में इसको GI टैग मिला है। तो lesta Tamil नाडू में में डिया को मिला है, Jammu Kashmir में एक Woodcraft को मिला है जिसका नाम है राज़ोरी चिक्क्याथ और दूसरा है मुष्क बुद्जी चावल की जो किस्म है उसको अब इसी के साथ में इंडिया जो है इंडिया में सबसे ज्यादा जी आई टैग्स मिले हैं तो सबसे ज्यादा जो जी आई टैग्स मिले हैं ना ओ शिट हां तो सबसे ज्यादा जो जी आई टैग्स हैं 58 प्रोडेक्ट के साथ में तमिल नाडू सबसे टॉप पर है जी आई टैग्स में यानि कि तमिल नाडू एक मात्र ऐसा स्टेट है जिसमें जी आई टैग्स कितने हैं 58 प्रोडेक्ट्ट को जी आई टैग्स मिले हुए हैं तो वो, second position पर कौन है, second position में UP, ठीक है, second position में UP और third position पर है करनाटिका, K.R.N. ठीक है, K.R.N. मतलब करनाटिका, ठीक है, तो first position पर है Tamil लाडू, second पर है UP और third पर है करनाटिका, ठीक है, तो ये भी बहुत important हो जाता है, और इसके अलावा Tamil लाडू की जदेरी नाम कट्टी और चेदी बुट्टा साडी को भी एक GI टैग मिला हुआ है ठीक है तो तमिल लाडु के तीन बता दिये एक तो जदेरी नाम कट्टी और चेदी बुट्टा साडी और एक मैटी के ला ठीक तो यह सारे GI Tags हो गए है और Tamil Nadus में 1st position में है GI Tags यह हमने discuss करी लिया है कि राजोरी चिकिक वुडग्राफ, thanks for watching तो आज का यह current affair का सीरीज यही पर finish होगा, इसमें आपके complete August month के जितने भी important important और complete ही है overall, इसी में राजस्थान हमने discuss किया, इसी में हमने GI Tags discuss किये राजस्थान लेवल के भी और इंडियन लेवल के भी कि सबसे topmost GI Tags है और जितने भी sports activity हुई है वो सब हमने discuss कर ली है, RPL हुआ, तो इसी के हाथ में आप मुझे comment करके बताना, मैंने जो आपसे questions पूछे है एक तो CISF से related, CISF का पूछा है, ITBP और CRPF, इनका establishment कब हुआ था, thank you so much